ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मेष से कर्क के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले हफ्ते यानी कि 8 जनवरी से 14 जनवरी 2024 के saptahik rashifal के बारे में। मेरा saptahik rashifal चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज भागते हैं, तो बहुत स्वाभाविक है कि पूरे हफ्ते में अलग-अलग भावों में जाएंगे, अलग-अलग राशियों में जाएंगे, अलग-अलग ग्रहों के साथ युति योग संबंध बनाएंगे। तो इन सब चीज़ों का क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है, यही आधार रहेगा मेरे saptahik rashifal का। यदि आपको अपनी लग्न राशि पता है तो वहां से देखिए, जिनको नहीं पता वो चंद्र राशि से अवश्य देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं। शुरुआत करेंगे मेष के साथ। आपके लिए चंद्रमा 8 जनवरी को रहेंगे आपके अष्टम में, वृश्चिक राशि में, और 9 जनवरी रात के 9 बजे तक उनका गोचर वहीं पर रहेगा। चंद्रमा का अष्टम में आना अच्छा नहीं होता, मैं कई बार बता चुका हूँ। दूसरा, यहाँ पर जो चंद्रमा है वो नीच के भी हो गए हैं, तो थोड़ा सा और उन पर एक बुरा प्रभाव है। दूसरा, गुरु से क्योंकि अष्टम में है तो ये आपके लिए शकट योग बन जाता है, यानी कि कार्य डिले होना शुरू हो जाएंगे। तो हफ्ते का जो शुरुआती भाग है थोड़ा सा कष्टकारी दिख रहा है। अच्छी चीज़ क्या हो सकती है, यहाँ पे शुक्र के साथ है जो धन स्थान के स्वामी हैं, और अष्टम भाव भी कहीं ना कहीं अचानक से धन देता है, तो अचानक से धन की प्राप्ति हो सकती है, लेकिन मानसिक चीज़ों के लिए समय अच्छा नहीं है। चंद्रमा आपके चौथे भाव के स्वामी हैं और यहाँ पर रहेंगे, यानी कि घर में भी कलह कलेश हो सकता है। पैसों की बात मत छेड़िएगा घर में, आ, पैसों के कारण कहीं ना कहीं बात एक अलग ही स्तर पर पहुंच जाएगी। ये बातें मत शुरू कीजिएगा कि मैंने ये किया है, मैंने वो किया है, उसके कारण जो डिस्कशन होनी होगी वो एक अलग ही डायरेक्शन में चली जाएगी। और घर में संबंध थोड़े बनाकर रखिएगा, अपनी माताजी की सेहत का भी थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। अचानक से धन की प्राप्ति अवश्य हो सकती है, लेकिन चंद्रमा जब अष्टम में होते हैं तो बहुत पीड़ित होते हैं। मानसिक वेदना रहेगी, इम्पल्सिवनेस रहेगी। किसी पर विश्वास मत कीजिएगा, इवन कोई बड़े निर्णय लेने से अपने आप को दूर रखिएगा तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शनि की दृष्टि भी है जो विषयोग भी बनाएगी, यानी कि थोड़ा सा लो फील करेंगे, डिप्रेसिव सा फील करेंगे। आपकी अपनी कुंडली में भी अगर चंद्रमा पीड़ित है तो इस समय बहुत मानसिक वेदना देने वाला आपको अवश्य रहेगा। जहां तक नवामसा की बात है, धन प्राप्ति तो देखिए दिख रहा है नवामसा से भी। दशांशा, अपने कार्यक्षेत्र में कम्युनिकेशन पर ध्यान दीजिएगा। लव लाइफ डोमिनेटिंग होने का प्रयास मत कीजिएगा, थोड़ा सा इस समय को बहुत सरलता के साथ बिताएंगे तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन ठीक है। स्टूडेंट्स बहुत इमोशनल रहेंगे, उसके कारण स्टडी पे एक इम्पैक्ट पड़ता हुआ दिख रहा है। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन, रक्त विकार और आंखों की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहां तक सर्वाष्टक की बात है, आपका छठा भाव अत्यंत बली है, थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड ज़्यादा ही रहेंगे, इसलिए कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। 9 जनवरी रात के करीबन 9 बजे के आसपास चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके अष्टम भाव को छोड़कर आपके नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। यहाँ पर बहुत सारे ग्रहों के साथ उनका योग होगा।
अच्छी चीज़ ये है कि चंद्रमा अष्टम को छोड़ देंगे, इसलिए वो जो अष्टम का प्रभाव था वो कम हो जाएगा। यहाँ पर लेकिन एक प्रॉब्लम और हो जाएगी कि चंद्रमा और सूर्य की युति हो जाएगी, इसको हम कहते हैं अमावस्या। दूसरा, यहाँ पर चंद्रमा बुध के साथ भी है। मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि बुध के साथ चंद्रमा अच्छा प्रभाव नहीं देते। क्यों? क्योंकि बुध अपने आप में बुद्धि के कारक तो हैं, लेकिन जब चंद्रमा उनकी युति होती है तो व्यक्ति बहुत इन्फ्लुएंस हो जाता है, उसका अपने मन पर कंट्रोल नहीं रह पाता। और अमावस्या योग भी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा कष्टकारी समय आपके लिए रहेगा। घर के बड़ों से बहस हो सकती है, आ, ऑफिस में भी आपके अपने बड़ों से यानी कि सीनियर से बहस हो सकती है, और मन अलग ही डायरेक्शन में भागेगा। यहाँ पर अपने मन पर बहुत आपको नियंत्रण रखना पड़ेगा। ये हफ्ता थोड़ा सा मिला जुला सा दिख रहा है सभी के लिए, क्योंकि चंद्रमा का जो चंद्रमा की जो स्थिति है वो थोड़ी सी अच्छी नहीं है। एकमात्र अच्छी चीज़ जो यहाँ पे सेव कर रही है वो है मंगल का यहाँ पर होना, और मंगल लग्नेश है और भाग्य स्थान में बैठे हैं, यानी कि वो प्रोटेक्शन अवश्य देंगे। फिर भी आपको मैं यही कहूँगा, अपनी मानसिक स्थिति पर कंट्रोल कीजिएगा। किसी से ज़्यादा बातचीत नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा, अपने काम से काम रखेंगे तो अच्छा रहेगा। ना ही किसी से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखनी है, ना ही किसी को कोई कमिटमेंट देनी है। जितना, क्योंकि धर्म का स्थान भी है, जितना धार्मिक रहेंगे, पूजा पाठ रहे करेंगे, उतना ही ये जो सूर्य चंद्रमा की युति का प्रभाव है वो आपके ऊपर कम होता जाएगा। तो ओवरऑल थोड़ा सा मिला जुला सा समय है ये। नवामसा के अनुसार काफ़ी एफर्ट करने पड़ेंगे इस समय से निकलने के लिए। दशांशा कार्यक्षेत्र में आ, थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रही है, स्पेशली जैसा मैंने कहा बॉसेस के साथ। आ, अगर कुछ दिख रहा है आपको कि प्रॉब्लम होती हुई नजर आ रही है आपको, तो वहाँ से अपने आप को दूर कर लीजिएगा या फिर थोड़ा डिप्लोमेटिक रहिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कम बोलिएगा। वैवाहिक जीवन भी अच्छा नहीं दिख रहा है इस टाइम का, झगड़े हो सकते हैं। स्टूडेंट्स के अनुसार समय बहुत अच्छा है। जहाँ तक सेहत की बात है, जोड़ों का दर्द तंग करेगा, E N T, ear nose throat की प्रॉब्लम तंग कर सकती है और हड्डियों की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है। ठीक है, जो लोग बिजनेस करते हैं उनको लाभ हो सकता है। ग्यारह जनवरी रात के करीबन ग्यारह बजे के आसपास चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके दसवें स्थान में आकर प्रवेश कर जाएंगे, यानी कि मकरस्थ हो जाएंगे, मकर राशि में आ जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का दसवें घर में आना कहीं ना कहीं अच्छा होता है। एक तो केंद्र के स्वामी है तो राजयोग तो बनाएंगे ही, ऊपर से ये भाव का जो प्रभाव था, फिर ये भाव का प्रभाव था, इनसे निकलकर अब अकेले बैठ जाएंगे, तो यहाँ पर थोड़ी सी शुभता आती हुई दिख रही है। एक चीज़ अभी भी है कि हाँ, पाप कर्तरी योग में रहेंगे क्योंकि शनि एक साइड, मंगल सूर्य एक साइड, लेकिन पहले से प्रभाव बहुत अच्छा होगा। और इससे अच्छा एक और चीज़ है, गुरु से दसवें में है, ये सबसे स्ट्रांग गजकेसरी योग कहता है जब चार दस में होते हैं गुरु और चंद्रमा।
तो गजकेसरी योग के कारण चंद्रमा का पहले के बुरे प्रभावों से निकलने के कारण जो हफ्ते का अंतिम भाग है वो आपके लिए अच्छा रहेगा। कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने की आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। अगर प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाह रहे थे, वाहन आदि खरीदना चाह रहे थे, तो उसके लिए हफ्ते का अंतिम भाग बहुत अच्छा रहेगा, श्रेष्ठ रहेगा। जीवन में एक गति अवश्य आएगी। नवांशा कुंडली बता रही है क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। दशांशा कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा होता हुआ दिख रहा है। लव लाइफ, चीज़ें आगे बढ़ेंगी, जो डिस्कशंस नहीं हो रही थी वो आगे बढ़ेंगी। वैवाहिक जीवन भी ठीक है, बस ईगो क्लैशेस हो सकती हैं। स्टूडेंट्स के अनुसार भी बहुत शुभता वाला समय दिख रहा है। जहाँ तक सेहत की बात है, लोअर बैक में दर्द रहेगा, कफ रोग बहुत तंग करेंगे। सर्वाष्टक में छठा भाव अत्यंत बली है, थोड़ा फ्रस्ट्रेशन अवश्य रहेगा, लेकिन जीवन अवश्य हफ्ते के अंतिम भाग में आगे बढ़ेगा। उपाय के स्वरूप में हनुमान चालीसा का दो बार पाठ कर कर बजरंग बली को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण कीजिए। चलते हैं वृषभ की तरफ। आपके लिए चंद्रमा वृश्चिक में रहेंगे आठ तारीख को और नौ जनवरी शाम के या रात के नौ बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का अष्टम में आना, सॉरी सप्तम भाव में आना न्यूट्रल होता है, लेकिन आपके लिए वो वृश्चिक में है, यानी कि नीच के हैं, तो ये थोड़ा सा आपके लिए कष्टकारी हो सकता है। स्पेशली अगर आप पब्लिक से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, जॉब करते हैं, तो यहाँ पर नाम खराब होने का एक, एक संभावना बन जाती है। थोड़ा बच के रहिएगा। अच्छी चीज़ क्या है कि शुक्र के साथ है और शुक्र आपके लग्नेश है, तो प्रोटेक्शन देते हैं। हमेशा बताता हूँ, लग्न लग्नेश हमेशा आपको प्रोटेक्ट करता है। तो ये वो आ, समय है जब थोड़ा सा अपनी इमेज को लेकर कॉन्शियस रहेंगे तो अच्छा रहेगा। चंद्रमा तीसरे घर के स्वामी है, तो व्यर्थ की इच्छाएं भी आपको गलत डायरेक्शन में ले सकती है, लेके जा सकती है, क्योंकि नीच के हैं। मैं कभी भी नहीं कहता कि नीच का ग्रह खराब होता है, लेकिन उसको नीच का क्यों कहते हैं, कुछ ना कुछ तो कारण होगा। यही पे ज्योतिष को समझना पड़ता है, एनालाइज करना पड़ता है। चंद्रमा नीच के है, यानी कि आपकी चंद्रमा क्या है, मन है, तो आपका मन आपको उस डायरेक्शन में लेकर जा सकता है जहां पर आपको नहीं जाना, और मन हमेशा उसी डायरेक्शन पे एक्चुअली जाता भी है जहां पर हमें नहीं जाना चाहिए। तो यहाँ पर आपको अपनी इमेज को लेकर ध्यान देना है, अपनी मैरिड लाइफ पर भी ध्यान देना है, क्योंकि इन दोनों ही चीज़ों पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। शनि की दसवीं दृष्टि भी है, तो ये विषयोग भी बना रही है। तो आपका माइंड कभी-कभी बहुत खुश रहेगा और कभी-कभी एकदम से उदास हो जाएगा। यही प्रभाव होता है नीच के चंद्रमा का कि आपका मन एक्सट्रीम्स में जाता है। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। नवांशा कुंडली बता रही है कि अपॉर्चुनिटीज आ सकती हैं, लेकिन जल्दबाजी मत कीजिएगा। दशांशा कार्य क्षेत्र में ठीक ठाक है, बस अपने नाम का नाम की चिंता कीजिएगा। लव लाइफ में जल्दबाजी से बचना है। वैवाहिक जीवन में बहुत झगड़े होते हुए दिख रहे हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक है, समय थोड़ा बैलेंस रखेगा, इमोशंस पर कंट्रोल रखेगा। सेहत के अनुसार जिनको किडनी की प्रॉब्लम है दिक्कत परेशानी बढ़ेगी, और जिनको डायबिटीज़ है उनको भी प्रॉब्लम होगी। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, ओवर थिंकिंग अलग ही सीमा पर पहुंचेगी। 9 जनवरी रात के करीबन 9 बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके सप्तम भाव को छोड़ देंगे और अष्टम में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पर ऑलरेडी 3 ग्रह हैं। अब ये थोड़ा सा चिंता वाला समय है। कारण सबसे पहला तो आठवां भाव, आठवें भाव के चंद्रमा हमेशा बताता हूं मैं कि पीड़ित हो जाते हैं, तो आठवां भाव है। दूसरा, यहां पर चंद्र और सूर्य की युति है, ये बनता है अमावस योग, और चंद्रमा और चंद्रमा और बुध की युति भी यहाँ पर है, बुध और चंद्रमा, और ये भी कहीं ना कहीं व्यक्ति को बहुत कंफ्यूज करता है। तो ये वो समय है जब आपको कोई भी बड़ा निर्णय गलती से भी नहीं लेना, वो पैसों की बात हो, घर की बात हो, करियर की बात हो, बिजनेस की बात हो, क्योंकि यहाँ पर आप अच्छा निर्णय ले ही नहीं पाएंगे, गलत निर्णय लेंगे, बच के रहिएगा। मंगल विपरीत राजयोग बनाकर बैठे हैं क्योंकि बारहवें घर के स्वामी हैं, प्रोटेक्शन देंगे, लेकिन क्योंकि चंद्रमा पर इतना बुरा प्रभाव है तो, और दूसरा चंद्रमा तीसरे घर के स्वामी जो थोड़ा जल्दबाजी मचाता है कि मुझे अभी चाहिए, अभी चाहिए, अभी चाहिए, क्योंकि ये काम त्रिकोण है, ये भी काम त्रिकोण का स्थान है, ये भी काम त्रिकोण है, ये भी काम त्रिकोण है, लेकिन यहाँ से इच्छा उत्पन्न होती है। तो अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण रखना है, जल्दबाजी नहीं करनी, और कुछ भी नया यहाँ पर स्टार्ट मत कीजिएगा। जैसा चल रहा है वैसा ये ढाई दिन चलने दीजिए, सवा दो दिन चलने दीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। जहाँ कुछ जल्दबाजी में नया करने का प्रयास किया वहीं पे दिक्कत परेशानी आपके लिए बढ़ेगी। नवांशा कुंडली खुद बता रही है कि जल्दबाजी नहीं करनी, प्लानिंग करनी है लेकिन कुछ एक्शन नहीं लेना। दशांशा कुंडली कार्य क्षेत्र में इमोशंस पर कंट्रोल रखना है, लव लाइफ जजमेंटल कमेंट नहीं पास करने, मैरिड लाइफ में झगड़े होते हुए दिख रहे हैं, ऑलरेडी मंगल दोष बना हुआ है गोचर में, मैरिड लाइफ के लिए अच्छा समय नहीं है। आपके पति या पत्नी की सेहत पर भी इस समय बुरा प्रभाव पड़ सकता है। स्टूडेंट्स के लिए भी कहीं ना कहीं ये समय बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। जहां तक सर्वाष्टक की बात है, आपका छठा भाव अत्यंत बली है, किसी पर भरोसा मत कीजिएगा इस समय, स्पेशली पैसों की जहां पर बात आती है। तो 11 जनवरी रात के करीबन 11 बजे के आसपास चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके नवम भाव में प्रवेश कर जाएंगे, यानी कि मकर राशि में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। ये अच्छा है क्योंकि अष्टम भाव से निकल गए, पहले नीच के थे फिर अष्टम में आए, अब यहाँ पर आकर थोड़ा सा अच्छा प्रभाव आएगा, आ, क्योंकि चंद्रमा अपनी खुद की राशि को भी देखेंगे, यानी कि तीसरे भाव को स्ट्रांग कर रहे हैं, तो साहस, कॉन्फिडेंस वापस आएगा, जीवन आगे बढ़ेगा और कहीं ना कहीं जो एक नकारात्मकता का भाव चल रहा था उससे निकल पाएंगे, भाग्य का साथ मिलेगा। और यहाँ पर गुरु से भी दसवें में यानी कि केंद्र में है, तो टेक्निकली गज केसरी योग भी बन रहा है। तो हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छा जाएगा, शुभ जाएगा। यहाँ पर जो थोड़ी सी नेगेटिविटी पहले आई थी उसको ठीक करने का, उससे रिकवर होने का भी मौका आपको मिल सकता है। किसी धार्मिक स्थल पर दर्शन का भी आपको अवसर मिल सकता है। जहां तक नवामसा की बात है, थोड़ा सा कंफ्यूज अभी भी रहेंगे, वो प्रभाव रहेगा, वैसा नहीं रहेगा जैसे पहले रहा था, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूजन अभी भी चलेगा, इसलिए कोई बड़ा निर्णय यहाँ पर भी मत लीजिएगा। दशांशा कुंडली करिए, कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छा अवसर मिलेगा, बिजनेस में लाभ हो सकता है। लव लाइफ, लव लाइफ ठीक है, बस कुछ छुपाइएगा मत, जहां आपने अपने पार्टनर से कुछ छुपाया वहीं प्रॉब्लम होगी। वैवाहिक जीवन में जल्दबाजी से बचना है। स्टूडेंट्स अपनी सेहत का ध्यान दें, समय ठीक है लेकिन सेहत अच्छी नहीं है। जहां तक सर्वाष्टक की बात है आपका, पंचम भाव अत्यंत बली है, ठीक है, यहाँ पर धन प्राप्ति के योग आपके हफ्ते के अंत में बन रहे हैं। आ, सेहत के हिसाब से आपको जोड़ों का दर्द और गले के रोग तंग करेंगे। उपाय के स्वरूप में आपको दुर्गा जी की एक बार आरती करनी है और उनको दो घी के दिए अर्पण करने हैं। चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन की तरफ। आपके लिए चंद्रमा आपके छठे घर में रहेंगे, छठे भाव में रहेंगे आठ तारीख को, और नौ तारीख रात के सात बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का छठे भाव में रहना ठीक होता है, कुछ कार्य बनते हैं, कुछ अटके कार्य बनते हैं, जीवन आगे भी बढ़ता है, लेकिन फ्रस्ट्रेशन बहुत रहती है। धन कभी कभी अटक भी जाता है, तो किसी को पैसा मत दीजिएगा, फ्रस्ट्रेशन थोड़ी सी रहेगी। अच्छी चीज़ है कि शुक्र के साथ है, शुक्र विपरीत राजयोग बना रहे हैं, विदेश से संबंधित कुछ काम चल अटक रहा था वो पूरा होगा। आ, बस यहाँ पर अपने मानसिक संतुलन पर ध्यान दीजिएगा। गुस्सा कभी कभी बहुत ज़्यादा आता है जब चंद्रमा छठे घर में होते हैं, और व्यर्थ की चिंताओं पर, व्यर्थ के लोगों, व्यर्थ की चीज़ों पर और ऐसे व्यक्ति पर गुस्सा निकलता है जिस पर नहीं निकलना चाहिए। तो थोड़ा सा अपने मानसिक संतुलन का ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। शुक्र क्योंकि पंचमेश भी है तो थोड़ी ओवर थिंकिंग भी यहाँ पर हो सकती है। धन हानि तभी होगी जब किसी को पैसा उधार देंगे, अदरवाइज तो कुछ अटका हुआ धन था वो बन भी वापस आ भी सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। नवामसा कुंडली बता रही है सब कुछ ठीक है, लेकिन चिंताएं बहुत रहेंगी। दशांशा कार्य क्षेत्र में थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा, वर्क स्ट्रेस रहेगा, लेकिन थोड़ा सा नियंत्रित होकर काम किया तो अच्छा अपने कार्य के दम पर आप आगे भी बढ़ पाएंगे। लव लाइफ ठीक है, इमोशनली कंपैटिबिलिटी कंपैटिबिलिटी बनाने की कोशिश कीजिएगा, एक दूसरे से बातचीत अच्छे स्तर पर कीजिएगा, अपने लेवल सर अपने लेवल पर एटलीस्ट अच्छी बातचीत कीजिएगा। वैवाहिक जीवन तो ठीक है, अगर बातचीत बंद होगी तो थोड़ी बहुत आगे बढ़ सकती है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ समय है, बहुत अच्छा समय है। सेहत के अनुसार पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है। इमोशंस पर नियंत्रण रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा।
9 जनवरी चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके छठे भाव को छोड़ देंगे और आपके सप्तम भाव में, सप्तम भाव में बहुत सारे ग्रहों के साथ योग बना लेंगे। अब यहाँ पे चार ग्रहों का योग आपके चौथे भाव, सप्तम भाव में है। अब देखिए चंद्रमा आपके लिए धनेश है तो उनका सप्तम भाव में आना यानी कि पैसा बढ़ेगा, क्योंकि चंद्रमा यहाँ से देखेंगे लग्न को। मंगल भी यहाँ पर है, मंगल भी लग्न को देख रहे हैं, यानी कि लाभेश धनेश लग्न को देख रहे हैं। मंगल चंद्र की युति अपने आप में बहुत अच्छी होती है, पैसा आएगा। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है ये अमावस्या योग सप्तम भाव में, मैरिड लाइफ पे प्रॉब्लम होगी और इसके साथ ही कहीं ना कहीं आपकी इमेज पर भी प्रहार हो सकता है। जो लोग बहुत पॉपुलर हैं, लोगों से जुड़ा काम करते हैं, पब्लिक फील्ड में है, पब्लिक सर्वेंट हैं, पॉलिटिक्स में है, उनको यहाँ पर बहुत ध्यान देना है। और यहाँ पर चंद्रमा के बुध के साथ भी है, ये भी युति व्यक्ति को बहुत कंफ्यूज करती है। ध्यान ये दीजिएगा कि बिजनेस करते हैं, पैसा बहुत आ सकता है इस टाइम पर, लेकिन ये जो चंद्र बुध की युति है ये बिजनेस वालों को थोड़ा चौकन्ना रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर व्यक्ति किसी गलत कॉन्ट्रैक्ट में पड़ जाता है, कोई गलत असाइनमेंट ले लेता है, उसके बाद प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान देंगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए। ओवरऑल तो ठीक है, बस इन चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। धन के रूप में फिर भी अच्छा दिख रहा है। जहाँ तक नवामसा की बात है, अच्छा एक और अच्छी चीज़ है कि गुरु की दृष्टि यहाँ पर है और गुरु अब मार्गी हो गए हैं तो थोड़ा सा यहाँ से बचा लेंगे, लेकिन ये जो चंद्र और सूर्य की युति है और चंद्र बुध की युति है, इससे थोड़ा सा बच के रहेगा। अपने नाम को बचा कर रखिएगा, अपनी पहचान को बचा कर रखना है। <clears throat> जहाँ तक नवामसा की बात है, कुछ कार्य पूर्ण होते हुए दिख रहे हैं। दशांशा के अनुसार कार्य क्षेत्र में अथॉरिटी अवश्य रहेगी, लेकिन बहस हो सकती है। बिजनेस में भी पार्टनर से बहस हो सकती है। लव लाइफ तो ठीक है, आ, थोड़ा सा इमोशनल हैप्पीनेस लाने की कोशिश कीजिएगा, अपने स्तर पर कोशिश कीजिएगा। वैवाहिक जीवन तो अच्छा है, नहीं सॉरी, वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम बहुत दिख रही है। वैवाहिक जीवन में यहाँ पर आ, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं और वो भी अचानक से बड़े स्तर पर। इनिशियली में भी थोड़ा सा बातचीत अच्छी हो, लेकिन जैसे जैसे ढाई दिन का टाइम आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम बहुत बढ़ती जाएगी। गुस्सा बहुत दिख रहा है और ओवर पावरिंग करने की कोशिश होगी दोनों ही साइड से। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, और ठीक ठाक सा समय है, अपनी सेहत का ध्यान दें, ज़्यादा किसी पर भरोसा ना करें। और सेहत के हिसाब से आपको जिनको किडनी की प्रॉब्लम है दिक्कत परेशानी बढ़ेगी, बीपी की प्रॉब्लम हो सकती है, और जिनको रक्त विकार कोई है उनकी भी परेशानी बढ़ेगी। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, धन आ सकता है क्योंकि लक्ष्मी स्थान बली है, लेकिन ओवर थिंकिंग से थोड़ा बचेंगे तो अच्छा रहेगा। 11 जनवरी रात के करीबन 11 बजे चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके अष्टम भाव में आकर बैठ जाएंगे, यानी कि मकरस्थ हो जाएंगे।
और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। अब देखिए चंद्रमा की स्थिति इस पूरे हफ्ते आपके लिए थोड़ी मिली जुली सी है। पहले छठे घर में नीच के होंगे, फिर अमावस योग बन गया और अंत में भी आ गए अष्टम में, तो ज़्यादा रिकवरी हो नहीं रही। अष्टम भाव में आए हैं चंद्रमा। अच्छी चीज़ है कि गुरु से केंद्र में है तो गज केसरी योग है, लेकिन केतु से भी क्योंकि त्रिकोण में है तो ये एक संन्यास का भाव उत्पन्न करता है। अब दो दिन में तो संन्यास नहीं होता, लेकिन ये वो समय है जब आप ज़्यादा किसी से अटैच नहीं हो पाएंगे, जब आपका लोगों से दूर भागने का मन करेगा। बड़े निर्णय मत लीजिएगा, बहुत फ्रस्ट्रेटेड कभी-कभी रहेंगे, इंपल्सिव बहुत रहेंगे। आ, ये ऐसा टाइम है जब व्यक्ति बहुत फ्रस्ट्रेटेड रहता है, उसको पता नहीं चलता मैं फ्रस्ट्रेटेड क्यों हूँ। आप सबके साथ कभी ना कभी जीवन में ऐसा आता होगा कि विदाउट एनी पर्टिकुलर रीज़न आप बहुत इरिटेटेड फील कर रहे हैं। यही वो समय होता है, और भी कुछ कारण होते हैं, लेकिन ये एक पर्टिकुलर समय होता है जब आप बहुत उदास भी फील कर सकते हैं, इरिटेट भी फील कर सकते हैं। तो इस पर ध्यान रखेंगे, काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। नवांशा के अनुसार थोड़ा कष्टकारी समय मानसिक रूप से, इवन धन के रूप से भी हो सकता है। धन किसी को दीजिएगा मत यहाँ पर, धन का लॉस भी यहाँ पर हो सकता है। और दशांशा के अनुसार कार्य क्षेत्र में संयम बनाना है। कोई अपॉर्चुनिटी अगर आती भी है तो पहले उसको समझ लीजिएगा, कोई काम नया मिलता है उसको पहले समझना है। लव लाइफ ठीक है, जजमेंटल कमेंट्स मत पास कीजिएगा। वैवाहिक जीवन अथॉरिटी ज़्यादा मत दिखाइएगा, नॉर्मल रखिएगा सब कुछ। स्टूडेंट्स के लिए फिर भी ये समय काफ़ी अच्छा दिख रहा है। सेहत के अनुसार आंखों के रोग, रक्त रोग और दांतों के रोग और इन्फेक्शन तंग कर सकते हैं। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका चौथा भाव फिर से अत्यंत बली है। ये पूरा हफ्ता कहीं ना कहीं इमोशनली आपके लिए अप्स एंड डाउन्स भरा रहेगा। तो थोड़ा सा हफ्ते की शुरुआत ही अपने इष्ट को पूछ कर करेंगे तो अच्छा रहेगा। उपाय के स्वरूप में क्या करना है आपको, आपको गणपति जी को लड्डुओं का भोग लगाना है और दो घी के दिए अर्पण करने। चलते हैं कर्क यानी कि cancer की तरफ। आपके लिए चंद्रमा वृश्चिक में रहेंगे आठ तारीख को और नौ तारीख रात के नौ बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का पंचम भाव में आना ठीक होता है, लेकिन यहाँ पे चंद्रमा नीच के हैं और यहाँ पे शुक्र के साथ भी हैं। अच्छा क्या है, शुक्र लाभेश है और एक केंद्र भाव के स्वामी हैं, तो लग्न के स्वामी का उनके साथ योग धन योग तो बना रहा है, पैसा आ सकता है, कोई उसमें दो राय नहीं है, धन प्राप्ति हो सकती है। आ, लेकिन नीच के चंद्रमा है। मैं हमेशा कहता हूँ कि नीच का ग्रह आज के टाइम में सफल बनाता है, पैसा देता है, लेकिन नीचता तो है। कहाँ पे नीचता आएगी? अब चंद्रमा मन के कारक है तो ओवर थिंकिंग बहुत रहेगी, अजीब सा आपका बिहेवियर हो जाएगा, आ, अपनों से लड़ पड़ेंगे, अपनों से झगड़े हो सकते हैं इस टाइम पर, और आपकी जो इच्छाएं हैं वो आपको गलत डायरेक्शन में लेके जा सकती हैं, तो इस पर नियंत्रण कर लेंगे तो अच्छा है। शनि महाराज की दृष्टि भी है जो विषयोग भी बना रही है, तो थोड़ा सा अपना मानसिक संतुलन बनाकर रखेंगे, बचाकर रखेंगे, अच्छा रहेगा। किसी नतीजे पर मत पहुंचेगा। ये वो समय है कि आप रिएक्टिव अगर ज़्यादा होंगे तो प्रॉब्लम होगी। पहले देखिए, सोचिए कोई क्या कह रहा है, क्या मतलब है उसका, उसके अनुसार उस चीज़ पर काम करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। धन प्राप्ति के लिए अच्छा समय है। लग्नेश पंचम पंचम भाव में जाते हैं तो धन वैसे भी आता है।
नवामसा के अनुसार शांत रहिएगा। दशांशा कार्यक्षेत्र में कुछ अच्छा हो सकता है। लव लाइफ ठीक है, वैवाहिक जीवन भी ठीक है। वैवाहिक जीवन में कोई जजमेंटल कमेंट मत पास कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए भी ठीक ठाक समय है, लेकिन मे बी आपकी मेंटल सेहत उतना आपका ध्यान साथ नहीं देगी। जहाँ तक सेहत की ही बात करते हैं तो आंखों के रोग, दांतों के रोग, पेट के रोग और इंटेस्टाइन से जुड़ी प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है। जल्दबाजी से अपने आप को हर तरफ से और हर तरह से दूर रखना है आपको। 9 जनवरी चंद्रमा शाम के करीबन या रात के करीबन 9 बजे आपके छठे घर में आ जाएंगे और यहाँ पर उनकी युति 3 और ग्रहों से होगी। यहाँ पे वो रहेंगे 11 जनवरी रात के करीबन 11 बजे तक। तो चंद्रमा का छठे भाव में आना वैसे ठीक ठाक सा होता है। अच्छा किसके लिए होता है? सॉरी, यहाँ पे चंद्रमा शुक्र नहीं, चंद्रमा आएंगे। हाँ, तो चंद्रमा का छठे भाव में आना कहीं ना कहीं ठीक ठाक होता है। किस चीज़ के लिए? कुछ अटके कार्य बनने के लिए अच्छा होता है, लेकिन व्यक्ति को फ्रस्ट्रेट बहुत करते हैं ये। और यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर बुध और चंद्रमा की युति है जो अपने आप में व्यक्ति को कंफ्यूज करती है, और चंद्रमा और सूर्य की युति है जो अमावस योग बनाती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, व्यर्थ की चिंताओं से बचेंगे, अच्छा है। अचानक से धन की प्राप्ति यहाँ पर हो सकती है, आ, क्योंकि यहाँ पर मंगल है चंद्रमा के साथ, और जो मंगल आपके पंचमेश हैं और दसवें घर के स्वामी, यानी कि करियर में भी अटके हुए कार्य आगे बढ़ेंगे, पैसा आएगा, कुछ अच्छा करने का अवसर मिलेगा। तो मंगल के साथ युति तो अच्छी है। चंद्र मंगल योग अपने आप में पैसे के लिए अच्छा होता है, लेकिन ये जो चंद्र और सूर्य की युति अमावस योग बना रही है, यहाँ पर आपको अपनी मानसिक सेहत का ध्यान देना है, किसी पर विश्वास नहीं करना और कंफ्यूजन में कोई बड़ा निर्णय भी नहीं लेना। तो जितना अपने आप को सीमित रखेंगे, नियमित रखेंगे, उतना आपके लिए यहाँ पर अच्छा रहेगा। आ, गुरु की दृष्टि थोड़ा सा प्रोटेक्शन अवश्य देगी। अगर कहीं कंफ्यूज होते हैं, गुरु क्या है जो आपको राह दिखाते हैं, तो अगर कहीं पे कंफ्यूजन है तो अपनों से बड़ों से बात कीजिए, ऐसे व्यक्ति से बात कीजिए जो आपको एक सही रास्ता दिखा सकता है। जहाँ तक नवामसा की बात है, ठीक है, सब कुछ कुछ बहुत ज़्यादा बुरा नहीं दिख रहा, बस अपने भावनाओं पर नियंत्रण रखना है। दशांशा के अनुसार कार्य क्षेत्र में प्रेशर बहुत रहेगा। लव लाइफ ठीक है, वैवाहिक जीवन भी ठीक ठाक है, आर्ग्यूमेंट से बचिएगा। स्टूडेंट्स थोड़ा सा कंफ्यूज रहेंगे, आ, उदास रहेंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग बहुत तंग करेंगे, बाहर का खाना अवॉइड कीजिएगा। <clears throat> सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, तो अगर आप प्रॉपर्टी आदि खरीदना चाह रहे थे तो चीज़ें आगे बढ़ेंगी। मैं ये नहीं कह रहा कि दो दिनों में ही कुछ हो जाएगा, लेकिन प्रॉपर्टी खरीदना भी ऐसा तो नहीं होता कि एक दिन का काम है, बहुत कुछ देखना पड़ता है। तो जो कार्य रुके हुए थे वो आगे बढ़ सकते हैं। 11 तारीख रात के 11 बजे के आसपास ही चंद्रमा राशि परिवर्तन करके सप्तम भाव में आ जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का सप्तम भाव में आना न्यूट्रल होता है, लेकिन मैं पहले बता चुका हूं आपके लिए राजयोग बनता है, क्योंकि लग्न के स्वामी जब केंद्र में आएंगे तो राजयोग बनता ही है। यहाँ से वो लग्न को देखेंगे अच्छा है, गुरु से केंद्र में है तो गजकेसरी योग बन रहा है, यानी कि हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। कार्य आगे बढ़ेंगे, बिजनेस में लाभ होगा, कार्य क्षेत्र में रिकग्निशन मिल सकता है। केतु से क्योंकि त्रिकोण में है तो अपने लाइफ पार्टनर से थोड़ा दूरियां यहाँ पे आ सकती हैं, एक कनेक्शन की कमी आपको अपने लाइफ पार्टनर से फील होगी। जहाँ तक नवामसा की बात है, ठीक है सब कुछ, ज़्यादा चीज़ों पर प्रयास मत कीजिएगा, सिंप्लिसिटी आपके लिए इस पूरे हफ्ते में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। दशांशा रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है, अच्छा काम मिलता हुआ दिख रहा है। लव लाइफ में कंफ्यूजन रहेगी, आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन इस टाइम पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिख रहा, एक कनेक्शन की कमी फील होगी। जहाँ तक सेहत की, सॉरी स्टूडेंट्स की बात है, स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है। सेहत के अनुसार आपको इन्फेक्शंस, गले के रोग और थायराइड की प्रॉब्लम यदि ऑलरेडी है आपको तो दिक्कत परेशानी बढ़ेगी। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव ही अत्यंत बली है, तो कई अटके हुए कार्य आपके हफ्ते के अंत में पूर्ण हो सकते हैं। उपाय के स्वरूप में शिव चालीसा का 3 बार पाठ करें।